जैहिन आज की मेरी वीडियो एती का काम सीखने के बारे में है तो ये बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूं मैं इसलिए बताने जा रहा हूं क्योंकि सबका जीवन लगबग सेम होता है और जो मेरे साथ घटा वो आपके साथ भी घट रहा होगा या जरूर घटेगा अगर काम चाहते हैं तो सबसे पहले अगर आप ये सोच रहे हो कि मेरे मामा मेरे तया या मेरा कोई भी मेरा प्रेंड वगरा मेरा को काम सिखा देगा जल्दी तो मैं एक ही सीजन में काम सीख जाओंगा तो ये सबसे बड़ी गलत फेहम ही है उसका रीजन यह है कि आपका दोस्त आपका चाचा, मामा जो भी आपका रिलिटिव है, अगर आपको काम सिखाएगा, तो उसके काम की स्पीड स्लो हो जाएगी, जिस सा उसकी इंकम कम होएगी, तो वो आपको जल्दी काम निक देगा हाथ में, वो अपने हाथ से ही काम करेगा, और जब तक आप अपने हाद से काम नहीं करोगे आपको काम नहीं आएंगा असानी से क्योंकि जब तक आप करोगे यह, अपको समझने आएगा, यह है reason अगर वापको मूँ से बताएगा भी, तो भी आपको काम नहीं आएगा एक reason ये हुआ दूसरा reason आप अगर कहीं दूसरी जगा सीखोगे तो आपको काम इसलिए नहीं सीखने देगा क्या आप जैसी काम सीखोगे आप छोड़कर या तो company में चले जाओगे या फिर अपना काम कर लोगे तो इसलिए दो reason से आपको कोई भी काम नहीं सीखाने वाला जल्दी और तीसरा reason ये है कि जब आप customer के घर जाओगे तो customer आपको काम करने ही नहीं देगा वो आपको समझ जाएगा के mechanic आपको guide कर रहा है आपको काम नहीं आता तो वो चुटते बोलेगा के अरे यार यह experiment यार कहीं और कर लेना कहीं और सिखा देना प्लीज यार एसी में कुछ होना जाए आप मेरे एसी यार आप ही कर दो तो आपके head mechanic को काम करना पड़ेगा वो बोर्स नहीं कर पाएगा के तरदी मैं खड़ा हूं या यह है वो है क्योंकि यह सब मेरे साथ बोर्च चुका है मैं आप भी ती बता रहा हूं लेकिन मुझे काम सीखना था मुझे लगन थी मैंने guess किस तरह से काम करती है बुक करी दी रेफिरेशन थियोरी की उससे सीखी पूरी पूरी रात पढ़ी उसको समझी कि गैस्त किस तरह से काम करती है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं जो सबसे पहला step है आप अगर इसी काम सीखना चाहरे तो आपको सबसे पहले इसी की working पता होनी चाहिए अगर आपको इसी work पता होगा कि किस तरह का करता है तो आपको कोई काम सेखा और ना सेखाए आप खुँज जाओगे कि इसी इस तरह से काम करता है यह फॉल्ट आ आठाया है तो मatलब यहाँ Uh तो आपको अपनी वीडियो के थू इस तरह से काम सीखने वाला हो, कि आपको i.g.ac काम सीखा हूँ गउगों आपको कंपनी के 12.ac यह. काम सीखने का तरीका. एक चीज का खास और से धियान अरगना है सबसे पहले होती है आपको सीकतनी है साफधानिया तो अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि एसी के काम करते वक्त आपको क्या क्या साफधानी रखनी है और सीजन ओफ आ चुका है जैसे कि अब आपको एसी के काम कहीं सीखने के लिए नहीं मिलने वाला है पर आप एक एसी खरीदना मेरे कहने पर जब मैं अपनी अगली व इस्पेरिमेंट करके काम सीख सकते हैं और एक गारेंटी है कि एक ही एसी का सीखाऊंगा और सारे एसी रेपैर कर पाऊगे क्योंकि मैंने भी एसी सीखा है मुझे तो खासतों से उपर से ओर्डर थे कि उन्हें पता चल गया था यह लड़का काम सीखते ही अपनी दुकान कोई भी बंदा इसको हाथ नहीं लगाने देगा, इसको काम नहीं देगा, मुझे सीखना था तो मैंने फिर भी सीखा महीं से इसीखा और उसी जगह थे और मातर एक सीजन में सीखा है, अगले सीजन में मैंने अपना काम डाल लिया था तो जिस तरह से मैंने एक सीजन में काम सीखा है, वही ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप एक सीजन में कैसे काम सीख सकते हो इसी का काम कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है बहुत आसान काम है तो सबसे पहला आप रेफ्रीजिरेशन की ठियोरी सीख लीजेए कि गज किस तरह से काम करती है यह पैटन पूरा नहीं है पर रेफ्रिजरेशन में जो गय स काम करती है वो यही है इसके बाद मैं अगला अगर आपको इस वीडियो में कुछ समझ नहीं आएगा तो आप मेरी बात मानिए डिसलाइक मत करना आप से मेरी रिस्क्वेस्ट है आप नीचे कमेंट करना कि सर्जी मेरे को यह समझ नहीं आया समझ ल cowboy मैं को रइप्लाइ करूंगा मुझे लगेगा रिप्लाइ में नहीं समझा भा रहा हूं तो आपको विडाय में बना कर लिंख भेज करके सर्जी में आप के लिए आप से समझ हैं आयो आप सेपाले मेरी यह वीडियो में देख लीजिए कि gas काम कैसे करते है पहले जानते हैं वो कॉन से पार्ट है जो AC को cooling बनाने के लिए सायक होते हैं जिनकी आवशकता होती है cooling बनाने के लिए cooling बनाने के लिए हमें machine में 6 part की जरुत होती है इन में सबसे पहला part होता है हमारा compressor और दूसरा part होता है हमारा refrigerant जिसे हम gas कहते हैं और तीसरा होता है condenser और चोथा है हमारा fan पांचवा है हमारा capillary या expansion valve और चटा है हमारा ev operator मतलब cooling coil या फिर cooling condenser तो ये वो छे main part है जिन से cooling बनाई जाती है जिनका उप्योग cooling बनाने के लिए करा जाता है अब यहां से हम एक चार्ट के जरीए देखते हैं कि यह सब parts जो है किस तरह से काम करते हैं तो यह हमारा वो चार्ट है जिसके जरी हम समझने वाले cooling किस तरह से होती है तो यह है के डाइग्राम के प्रिंसिपल का इसमें मैंने छे आइटम जो है अपने दिखाए हुए है तो हम बता देता हूं यह हमारा कंप्रेशर है पहला ऐटम और यह रेफ्येसर हैं हमारा दूसरा अइटम जो की पूरे ए geliyor हर जगापर होती है कि जितने फी पाइप एकांड़ लगें सब कर आंडब कर λέब ज्यूह है उसके बाद तीसरा पाउट है हमारा कंडेंशर है यह हमारा से यह और उसके भाद चोता था ता उपता हमारा सता हमारा सभी हूं क translator क से यह ना-गेसरं पड़ता है तो यह व्यों नितल हैं और निम्हीं और फैन और दलिशान झाले मोला खेसे मूंट cooling coil और condenser भी कहते हैं cooling condenser तो यह छेओ आइटम मिलकर ही हमारा cooling बनाते हैं अब इनमें सबसे पहला जो work शुरू होता है वो होता है compressor से जब compressor हम शुरू करते हैं तो gas को जो रेफरिजेंट है हमारा उसको वो यहां condenser में compressed कर देता है जिससे के gas condensed हो जाती है और हमारी जो gas है वो लिक्वीड में बदल जाती है तो यह हुआ compressor का काम गैस को liquid में बदलने में सहायता करना और gas का cycle करना इसके बाद हमारा काम करता है condenser condenser में gas condense होईगी liquid बनेगी और उसकी heat निकालने का काम जो है यह condenser करेगा और इसकी heat निकालने में हमारा fan मदद करेगा बाहर से air खीचेगा यहां से और condenser के बीच से इधर निकाल देगा जिससे कि क्या है gas का जो temperature है वो कम हो जाएगा उसके बाद जब gas liquid में बदल जाएगी यहां पर हमारे पास gas होगी liquid form में और उसके बाद यह capillary से release होगी यहां पर capillary क्या काम करेगी जो condenser में gas है high pressured gas जो है उसको low pressure में convert करेगी जिससे के cooling बनती है रेफिज रेंट की यह खास बात होती है कि जब वो high pressure से low pressure में convert होता है तो यह cooling जो है वो बना देता है जो cooling बना देती है तो capillary का एक काम यह भी है जो condenser में gas high pressure होती है वो capillary के ही वजह से होती है क्योंकि capillary का सुराग बहुत छोटा होता है compressor के जरीए जो condenser में gas भेजी गई है वो capillary का side छोटे होने की वजह से पूरी तरह release नहीं होती है बहुत कम मातरा में release होती है जिससे के क्या होता है है तो कैप लुदी का ये कांबी जो कंप्रेसर का ये का में लिकुइड बनाने वाला गैस को ये कैप लाटी इसमें मदद करती है इस काममें इसके बाद हमारे ऑनडस जो लिकुइड फों में हो कैप लुदЬ ये से रिलीज के फाइनली एवप्रेटर में पेचेगा और जब वाय वड़ेटर में पहुचेगा तो वह जीद्म हो चुका होगा जिस से क्या है एक बिल्कुल थणडा हो जाएगा जब ड्रह समरारी सिंप जाएगी ओये एक प्रफ हमारा जो है फाईगा फिर यहां से वर्क शुरू करेगा, यहां से यह गरम हवा को लेगा अंदर यहां और इस तरफ से डिस्चार्ज कर देगा उसको ठंडी करके, जो हवा की गर्मी है, वो हमारे गैस में आ जाएगी, जिससे क्या होगा, जो हमारी गैस है, वो लिक्विड की फोम की बजाए, अब वै लेकिन मैं बता दूँ, गैस इतनी गरम नहीं होगी, जितना हम सोच रहे हैं, बट लेकिन उसका टेंपरिस्चर जो है, वो चेंज हो जाएगा, रहेगी तो ठंडी, बट लेकिन उसे, हीटिड फोम मान लेते हैं, गैस की, क्योंकि उसमें क्या होता है, वो वैपर में बदल ले लेती है, इसलिए उसको गरम गैस माल लेते हैं, वो ही गैस जो वैपर फोम है, यहां से, होते हुए हमारे वापिस, कंप्रेसर में आ जाएगी, कंप्रेसर उसको सक कर लेगा, और वापिस से डिस्चाज कर देगा, कंडेंसर के लिए, तो इसी तरह से ये साइकल होता र बनती रहती है तो यह वो पार्ट है जो कूलिंग बनाने में हमारी मदद करते हैं बाकी जो equipment AC में लगे होते हैं वो इन सब चीजों को control करने के लिए लगे होते हैं जैसे रूम का temperature manage करना motor की speed manage करना तो आप समझी चुके हैं mainly PCB का काम तो केवल unit को control करने का है जितने भी devices unit में लगे हैं उन सब को PCB सिर्फ control करती है mainly यह वो छे पार्ट हैं जो cooling बनाते हैं इनके बिना cooling नहीं बनाई जा सकती है इन पार्ट की form तो change हो सकती है बट लेकिन उनकी किरिया यही रहेगी जो काम करेंगे वो यही करेंगे जैसे केपलरी की बजाए expansion वाल्ब भी लगा लेते हैं उसमें भी cooling बन जाती है expansion वाल्ब में क्या होता है कि बस उसका size घटा बढ़ता रहता है जरूरत के अनुसार केपलरी का एक जैसा size रहता है वो घटा बढ़ता नहीं है तो इस सब में mainly जो किरिया हमारी हुई है जिस पे work हुआ है वो है हमारी gas तो एक बार finally में बता रहता हूं इसमें गैस पर ही जो है सारा process हमारा हुआ है compressor ने gas को compress करा मतलब जो हो हमारा gas को compress दोने से है जिससे के वो liquid में बतल सके ठीक दूसरा केपलरी ने करा high pressure से low pressure में यह भी gas पर हुआ प्रोसेस तो गैस जब low pressure हाई प्रेसर से low pressure में होईगी cooling बनाएगी यह भी सारा process जो है वो gas का है इसके बाद जो gas है हमारी वो पूरे air operator को ठंडा कर देगी और अपरेटर के अंदर से निकलने वाली air के थ्रू जो हो गरम होके वैपर बन जाएगी और जो गैस फोम में वो आने के बाद वैपर बनने के बाद तो इस वीडियो में साहद आप समझ गयोंगे के और compressor मे जाने के बाद cooling का जो इससे सिद्धानत है वो होने का उसको condenser में भीज़ देगा और वहारी किस तरह से cooling बनाती है तो इस सब में जो चल रहा है ना प्रोसिस कि क्या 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 मदश का हो रहा है गैस पीछे जा रही है और आपको वीडियो साथ नहीं है तो आप फिर व्लोग प्रेशर होके के मेरी क्या वाद है जो आपको condenser में जा रही है वहाँ पर बनना है तो यह किरिया बार बार हो रही है जिससे के कूलिंग बनना है वह आपको समझ में आ जाए तो में लीस में जो यह सब डिवाइस लगें कोशिश को एक कांट्रोल करने के लिए काफी डिटेल से जिससे के आप लोग समझ जाएं मेरी बात समझ गये जैसे कि मैंने जो फंडार के बारे बता दिया तो कहीं गरम से त्र बोलते हैं उसका भी मैंने आपको अच्छे से बता दिया यह जो का भी बता दिया इसी तरह से हमारा जो एक जारिश है क्या बड़े बड़े लाइक तो सभी कुछ वीडियों देखने में यही फंडा चलता है पर इसको बनाने में यही प्रिंसिपल जो कही बार पूरे-पूरे दिन निकर जाते हैं लागू होता है हमारा तो इसी के थिरूप आप सरी क्वेस्ट है कि कम से कर डिस्लाइक तो ना करते हैं डिवाइस की तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लग है तो आप दुबारा से नीचे कमेंट कर दीजिए मैं इसको और अच्छे से बनाने की कोशिश करता हूं या आपको जो सवाल है जो आपको समझ नहीं आया वो आप नीचे जरूर मुझे कमेंट करके बताएं कि क्या गलती हुई है जिससे के मैं अगली वीडियो में वो सु किस तरह से कमरे से बाहर और बाहर से अंदर मतलब जो ट्रांसफर होती है वो चैनल को लाइक अब जो जुड़े हैं जिससे आप वो वीडियो देख सके हैं अगर आप चुक हैं देखने के इसी का जो मतलब तो आपका जो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद उसमें आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद